तो कितने ही लोग ऐसे जिडे विश गंदलानू छड के चले गए, कई बीजदे बीजदे चले गए बाओ, पदारत बहुत सारे कठे की थे छड के चले, चले एक बहुत प्यारी गाथा जिडे के सनू बहुत उत्तम सिखिया दे सकड़ी है केंदे ने के एक बादिशादे दर्बार बिच एक बहुत वफादार नौकर, बहुत वफादार पर उसने सारे दिन कम करना, सारे दिन मैनत करनी, सारे दिन ते ओ नौकर करना है, के नसीब दो ही रोटिया होंदिया है, मैनत सारे दिन करनी पेंदी और कितनी को दौलत है, इस बादिशादे को रोटिया नसीब होंदिया, इत्फाव प्रबू दी ऐसी खिट होंदी है, के उस बादिशादी मौत हो जानी ते उसनी राणी ने उसे नौजवान नौकर देनाड़ व्या कर लिया, और ओही नौकर जड़े दो परशादे खानदा सी, अज अरबांदा मालिक होगी फिर ओ केंदा है, के जितना कुछी भी मैं कमानदा सी, मैं तादोश देनदा सी, के इस सब किछ इनादा है, पर होन में नौक खबर लगी है, के जो कुछी भी मैं कमारिया सी, वैं खुद बास्ते ही कमारिया सी, खुद बास्ते, केंदेने मनुख दे कुड मकान बहुत पर रेंदा थोड़ी ही थादे विचे बाकी सब खाली दाखाली है अक्सर विखन विचाए कि बहुत वड़ी कोठी है रेंड वाले दो बंदेने कोठी बहुत विशाल है बहुत वड़ी इतनी दौलत है ते दौलत नो खान वाड़ा कोई भी नहीं अखेर विच छड़ की जले जाने पर मनुखदी हवस है मनुखदी तरिशना है इसे करके शायर कहनदा है ये हवस के बंदे सोते रहे जागे भी तो क्या जागे इन्हें सूरज का उगना तो याद रहा पर दिन का ढलना भूल गए जि इतनी कुकल चित्ते होए कि जाना है जाना है क्योंकि दानस बंद कंदें के असी एक थांते खड़ जाई है एक थांते ते साड़े पैराँ थले जो खाक है मिटी है कितनी को मिटी होई केंदे ने उस मिटी दे विच कितने ही लोका नो जिना नो दफनाया गया अगन भेंट कीता गया केंदे ने कईयां दी खाक साड़े पैराँ दे थले लखाँ दी खाक बाओ जिस आसन हम बैठे केते बैस गया साड़े तो पहला कितने ही सी उना तो पहला और कितने ही सी अज असी आँ साड़े तो बाद फिर कोई होर होवेगा उना तो बाद फिर कोई होर होवेगा उना तो बाद फिर कोई होर हो पिर कोई तो मैं अर्ज कर देंसी जिस मनुख नो ग्यान हो गया फिर ऐसा मनुख कहनदा है कि जो असली जिंदगी है ओ बंदगी बंदगी ही जिंदगी है और बंदगी तो बगैर जिंदगी ही गंदगी है फिर कुछ नहीं है तो फरीद जी कंदे ने कि प्रभू ने जिना समा बख्षिया तेनो उदे विच बहुता समय तेरा बतीत हो गिया विस गंदला नो कठे कर दिया पदार्था नो कठे कर दिया और समय किस तरह बीट गिया फरीद जी कंदे ने संभ जितनी भी उमर है मनुक्री विज्ञान कहन दा है मनो जिकित सकंदे ने के अध़्ी उमर मनुक्री भीट जान दी है सुतिया है जे असी साल दी उमर है 40 साल सों के भीट गए 40 साल ते कई तां ऐसे भी ने जिरे पंद्रा पंद्रा गंटे सोंदेने कई ऐसे भी सुत्त ही रहने तामसी सुबब अपने ग्रेस्त जीवन दे विच पदार्तां दी खोज करदा रिया पजदार्य होर चैदाय होर चैदाय होर चैदाय और इसी तरह जीवन देला खतम हो गई सुन्ने घर का पहुना जियों आया त्यों जाया कुछ भी पल्ले ने तो फरीद जी कंदे ने फरीदा चार गमाया हंड के पदार्था नूं पोग के हंडा के फिर चार पहर बीट गए ने दिच्च जदो मनुखनों ने दाउं दिए ता ओ सपने भी कैसे वेख़दा है जो कुछ दिने कीता है उसने सपने भी कुसे तरह दे देखता है उसे तरह देखता है मैं आप जिनों अर्ज कराँ ते गुस्ता की माफ कई दफ़ा जदों सपने दी दुनिया विच पहुंच देयां ते कई वार ऐसा होया कि उत्थे भी कथा ही चलने हैं कथा जल रहे हैं जां फिर कुछ फकीरां दे नाड़ दरवेशां दे नाड़ पगतां दे नाड़ गुर्मखां दे नाड़ बस ओना शंगत विचे बैठे हो है क्योंकि जो कुछ भी इसी चितविया सारे दिन सपने विचे भी ओही कुछ देख दे ओही कुछ इसे करके गुरु नानक साहिब दे कर दी यह मर्यादा है कि जदों दिन समापत हो जावे जदों नेद विच उतरना है तो उसतों पहलां गुरु दे गीत गालें उसतों पहलां सोहिले दी बानी पड़ लें उसतों पहलां क्योंकि शुद्ध रूप सोहिला है अची कई दफ़ा पढ़ जान देयां कीर्तन सोहिला पर कीर्तन सोहिला नहीं है सोहिला कीर्तन शब्द है ही नहीं सोहिला राग गाउडी टीब की महला पहला तो सोहिले तो अरमता करनी है केंदने सोहिला पढ़के जदो मनुख गैरी नेद विच उतरदा है तो प्रभूदी कई दफ़ा रहमत हो जान दी है कि फिर ऐसे ही घी तो चल दे रहने है चल दे रहने और उसे दे विच फिर सारी रावत जदो बीद जावे ता फिर मनुख दी रावत नेद विच नहीं बती तो ही उत्थे भी संगत चल दी रही उत्थे भी इबाद चल दी रही तो फरीद जी कंदे ने जेकर तेरी चार पहर बीत गए दुनिया दी पतार्त भोगदियां भोगदियां चार पहर बीत गए गैरी नेद विच और कंदे ने लेखा रब मंगेशियां तुम आहो केरेकम और रब तेरी तो लिखा मंगेशियां तो की जबाब दे परमात्मा ने पुछना है तेनू मां दा प्यार मिलिया तेनू पता दा प्यार मिलिया तेनू पत्नी दा प्यार मिलिया तेनू पती दा प्यार मिलिया तेनू बच्यां दा प्यार मिलिया और मेरे बल्लों बनाई हो बेश्मार कीमिती हावा अगन पाणी बनस्पती तेनु सबकिछ प्रापत होया सारे सुक तेनु प्रापत होया और इतना ही नई तेरे जिन्दगी देविच कोई संत पुरुष भी पेजिया जिनाने तेनु आके मेरी गल्वी सुनाई मैं अपने वल्लों सब किछ संपूरन कीता और तूं बोल तूं क्यों नहीं बन्दगी ते साड़े कोड की जबाब होएगा की जबाब होएगा क्योंकि इस रूहें जमीन पे कुछ लोग ऐसे भी आउंदेने जो कीरतन नूं कथा नूं एक रोजी दा जरिया बना लेंदेने आउंदेने की रोजी चाहिए दे है रोटी चाहिए दे है पर कुछ ऐसे भी आउंदेने जेनादा आउना परवबकार करन लही आउना रबदी गल इसकर के सुनाउने है की परवबकार जो मिलिया है उसनों बंड़ना है प्रभू ने पुछना है कि सबकुछ मैं अपने वल्लों मुकम्मल कीता संपूरन कीता और तोंदस तेरे वल्लों की कमी रह गए अक्सर पुछलें देने पेता कहने दा है बचे नो मैं सबकुछ तेनो दिता की कमी रह गई से मेरी सेवा विच जो तुप पढ़ाई नहीं कर पाए और बच्चा कहा देना है एक कमी से पिता कहने दा ठीक है मैंनो पहला दस देना पर धरमरी दुनिया विच अशी कुछ भी नहीं कह सकते कि एक कमी से कुछ भी नहीं कह सकते कितना सुन्दर शरीर बख्षिया कितनी सुन्दर अख़्ां बख्षाने जगतनों देख सकते हैं कितने सुन्दर करन बख्षेने दुनिया दी आवाज नावध धुन शबद सुन सकते हैं कितनी बेश्मार कीमती रसना बख्षी है बोल सकते हैं संसार दी खोश्बू ले सक देया परमात्माने नासका बक्षी सोने हत बक्षे ने पैर बक्षे ने भोजन करन तो बाओद बेफिक्र होके सोजन ने आ ते ओ भोजन अपने आप खून परी बनदा है अपने आप तो परमात्मानों की जबाब दोगे लेखा रब मंगे सियां तो आहो कहरे कम तिरे कुल की जबाब होएगा कुछ भी नहीं उस वेले देकर साधियां अखा नीमियाओं ते घर्दन जुका के खड़े रही है ठीक होएगा के अजगाला अज़समा है नहीं ता फिर उम्रे दराज मांग कर लाए थे चार दिन दो आरजू में कट गए है दो इंतजार रफता रफता जमाने का सितम होता है हर रोज एक दिन मेरी उम्र में कम होता है का तो फरीद जी कंदे ने जेकर तेनों समझ ना आगे है तो तू समझ ले ले है फरीद किस तरह समझा रहा है कंदे ने पुदारन बहुत पुरातन है बहुत पुरानिक है कि अक्सर जगत विज्य जदों भडियां दा आविश्कार नहीं होया ऐसे तो समेधी खबर किस तरह देंदे सी कोई कृत्रिम यंत्र बनाया कोई ऐसा यंत्र बनाया कि जो समेधी खबर दगे फिर बहामे ओपन घड़ी होए जिसनों असी केंदे आपाई बहामे कोई होर निशान होए फिर की करदे सी एक बहुत वड़ा घड़िया तंग्या उन्दा सी ओवजान दे सी के होन इतना समे बीत गया हर घंटे बाद उस घड़िया ते चोट पेंदी सी हथोड़ी दी चोट फरीद जी उसनों देख देने और कंदे ने कि इस घड़िया ते जो हर घंटे बाद चोट लग दी है हर घंटे बाद पहला मैंनों एदसो इस घड़िया ने गुना की कीता है दोश की है इस दा जो हर घंटे बाद एद शिर्त चोट पेंदी है तो फरीद जी सनुष्ट्रा कंदे ने फरीदा दर दर वाजे जाई गए क्यों डिटो गड़िया कदे वेख या घड़िया दर दर वाजे जाई गए कितों किसे दे घर जाके कदे देखिया गड़िया हर घंटे बाद चोट लग दी है तो फरीद जी कंदे ने एहे ने दोशा मारी है इतन निर्दोश है गड़िया फिर वीस नो मार पेंदी है हम दोशां दा क्या है इतन निर्दोश एथे निर्दोशा नो मार पैर रही है तो साड़े पर के फिर दोशां दा की आल होएगा मैता अर्थ करना जिए इतने भी गल समझ आ जाए तो हिर्दा रोणा शुरू कर देगा कि वाकिए साड़ा की आल है की हल है फरीद जी इस बाणी नो सुनके कबीर साहिब दो एक बचन जेते आ गया कबीर साहिब के दिने थरहर कंपैं बाला जीव ना जानों क्या कर सीपी रैन गई मत दिन भी जाए भावर गए बग बैठे आए पता नहीं परमात्मा कैसी सजाद अवेगा जवानी ता बीत गई रात ता बीत गई दिन भी जा रहे आए बढ़ेपा भी जा रहे आए भावर ता उड़ गए बग ले आगए भाव काले केस कतम हो गए उन्चिटे हो गए ते मन मन डरदा है पता नहीं की होवेगा की होवेगा तो फरीद जी कंद ने तुम इसे तुम सिख्या लेले जदो एक निर्दोशन मार पैर रही है विर्दोशन मार पैर रही है और आउगण एक नहीं अनंग जेता समंध सागर नीर भरिया ते ते आउगण हमार है इतने आउगण है इतने आउगण आशा की वार की एक पंक्ती आउनी है जिस विच साहिब जी कंद ने वड़ी वड़ियाई बुझ है सब भाव हे प्रभू तेरी वड़ियाई बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है क्यों? क्योंकि तुम मनुख दी भाशा ता जान दाई है मनुख दा भाव भी जान दाई है क्योंकि भाशा विच बोली विच और भाव विच फरक है तु जान दाई है इस दी भावना किस तरह दी है एदे विच कितना प्रेम है एदे विच कितना सिदक है एदे विच कितनी प्रीत है कितनी शर्दा है तु जान दाई है तो धन गुरु नानक साहिव दी ए पावन बाणी सोण के बाई गुर्दास जीनों फिर करना पिया केंदे नहीं प्रभू जदों तुँ भावनों भी जान दा है तो मैं तेरी सामने के इस्तरा हूँ क्योंकि अक्सर विखन विचाया के मनुख दे बहुते भाव गलत होंदे गुस्ता की माव मनुख दे बहुते ख्याला सही नहीं होंदे गलत होंदे जदों तुँ भावनों भी जान दा है मैं तेरे सामने के स्तरा हूँ क्योंकि तुँ घट घट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पचानत मैं के स्तरा तेरे सामने आवा तो तो सारे परदे खोल देंगा तिम सब पता है बाई गुर्दास जी उसे शवद विच लिख देने कि मैं तेरे नाम पतित पावन भी सुने आए फिर मैंनू धीरट मिलदा है धीरट के तुम पतित पावन भावो तुम बे शुमार गुनाहवानों वेखनतों बाद भी तुम मनुक दे परदे इस तरह ढ़कदा है जमें म मतादी मारी मां अपने बच्चे दे गुनाह गंदगी देखनतों बाद भी उसनों प्रेम कर दी प्यार कर दी जदों ए गुण में तेरे वेखना फिर मैंनू धीरट मिलदा है कि तुम परदे ढखदा भी गुनाह देखनतों बाद तुम परदे ढखदा भी ढखदा और वा और जिय मनुक किसे दा एब एक दफा देख लवे सारी जिंदगी उदे आयब खोल दे रेंदा। सारी जिन्दगी एक दफा जेकर ओदे आईब देख लिन्दा है तो ओदों तक मनुखनों शांती ने मिल दी जदों तक ओदे आईब दोनिया देविचनी फैला देंदा ओदों तक शांती ने मिल दी और एथे अनन्द ऐब सारी वेखरियाय परमातमा दोखन देखत है हर रोज सारी दोख कुना देखदा है फिर भी परदे पादेंदा है मा अपने बच्चेयां ते परदे पादेंदी प्रभुवी परदे पादेंदा है कहन दभाओ हुन जेकर तुम परमातमा देनाल प्रीत जोड लवेंगा वो तेरे गुना धक देगा भामे कितने ही गुना हो न क्योंकि गुना एक नहीं है अनन्द ने जेता समुन्द सागर नीर भरिया तेते आउगुन हमारे दया करो किछ महर उपावो डब दे पत्थर द है कि प्रभू तेरा तस्वाव है डुबदे होई पत्थर नो वितार देना क्योंकि पत्थर डुबद है कठोर है डुबद है तेरे नामदी महीमा इतनी है देवा पाहन तादियल है राम कहत जन्न कसनतर है। ये देवा तेरे नाम दे सद के नपत्थर भी धर गए ये इशारा कीता है जदों पुल त्यार कीता से लंका दे विच प्रिवेश कर रवासते है देवा पाहन तारियल राम कहत जनकस्न तरे तारियले गनका बिन रूप कबजा ब्याद अजामल तारियले तर गए इतने सारे तर गए तेरी नाम दे सद के मैं भी तेरी पना विचाया है प्रभू मेरे तेवी गर्पा कर मेरे तेवी जमत कर तो फरीद जी कन्दे ने जे कर तुँ एगल चेते रखेंगा के निर्दोश गड़ियाल नूं मार पहर रही है फिर मैं तदोशी गड़िये मारी है पहरीले स विच ने जाये सो हेरा घड़ियाल जियों डुक्की रैण के रही है सो हेरा के निर्दोश गेंदियान शरीर है प्रभू मेरा शरीर ही इक गड़ियाल थै कर त इसनों भी मार पहर रही है विकारा थ चोटाँ दिया और विकाराँ दिज़ी मार बह रही है डुखी रैन भी हाए मेरा जीवन दुख विछ बतीत हो रहे है कलेशा विछ बतीत हो रहे है तों किरपा कर क्योंकि जीवन बतीत हो दो जा रहे है और जीवन भी किस तरह बतीत हो रहे है जदों अपने शरीरों में विखदां कमदा जारिया है धिला होंदा जारिया है कमजोर होंदा जारिया है अख्छां दी ताकत कन्ना दी ताकत जेहवा दी ताकत हत्थां पैरां दी ताकत दिन बादिन कमजोर होंदी जारिया तो फरीद जी कंदे ने बढ़ा हुआ शेख फरी कम्बन लगी दे ओही शरीर है जो कज़े बहुत ताकतवर होया करदा सी अज ओही शरीर कम्बन लगी है क्योंकि जो मनुख 20 साल दी उमर विचे कम कर सकता है वो 40 साल विचे नहीं हो सकता और जो 40 साल विचे हो सकता है वो 60 विचे नहीं हो सकता क्योंकि उमर है शरीर है कमजोर होना जा रही है तो फरीद जीकंद ने बुड़ा हुआ शेख फरीद कम्बन लगी देहे जेसो वरिया जीवना भीतन होसी खे कितना को जी लवागे साव साल अखीर विचता जगत तो रुक्स तोना पहेगा जाना पहेगा क्योंकि एथे थेरता कोई है नहीं फरीद जीकंद ने शेख हयाती जग न कोई ठिर रहा जिस आसन हम बैठे केते बैस थेरता कोई है नहीं भावे कोई साव साल जी लवे भावे कोई दो साल जी लवे अखीर विचता जाना पहेगा और अखीर विच फिर वाव पहेगा परमात्मा देना उसती कचेरी दे विच जिसनों धान गुरु नानक सहिव दिखना देने हे प्रभू सचे प्रभू तेरा हुकम भी सच्चा तेरा प्रमाण भी सच्चा तेरी नदर भी सची, तेरा निशान भी सचा जदो उस दिवान देविच, जो सच्चा दिवान है, सच्चा दरबार है, सच्ची मजलिस है, सच्ची मैफिल है और उस इलाही मैफिल देविच, उस इलाही मजलिस विच बैठांगे तो केंदे ने फिर तू लिखा की दवेगा की दवेगा तो एकल चिते रखना कि जे सौ वरियां जीवनां भीतन होसी खेह अखीर विच छड़ना पैगा छड़ना पैगा तो ठीक होएगा कि उस समय तो पहला कि जदों सी संसार तो रुखसत तो ये प्रभुद गीत का लिए प्रभुदी संगत कर लिए निरंकर दप्यार पा लिए गुरु सैब जी ग्रेम तांकरन बाकी विचारां कल करांगे उल्ला चुकांदी खिमा वाहि गुरुजी का खाल साथ वाहि गुरुजी की फत्ह